नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
शाहरुख खान स्टारर फिल्म डंकी 21 दिसंबर को रिलीज हो गई। 2023 में शाहरुख की कुल तीन फिल्में रिलीज हुई। इसी बीच उन्होंने राया अभिराजेट के साथ चैट में अपनी आने वाली फिल्म के बारे में हिंट दिया। वो मार्च अप्रैल तक अपनी नई फिल्म की शूटिंग शुरू करेंगे। उन्होंने बताया कि अपनी अगली फिल्म में वो बुजुर्ग व्यक्ति का रोल प्ले करेंगे। इससे पहले भी शाहरुख वीर जारा और जवान जैसी फिल्मों में बुजुर्ग व्यक्ति के किरदार में दिखे हैं, लेकिन इस फिल्म में पहली बार एसआर के पूरी फिल्म में बुजुर्ग हीरो की भूमिका में नजर आएंगे। चैट के दौरान जब उनसे उनकी अगली फिल्म के बारे में पूछा गया, इस पर एक्टर ने कहा, मुझे लगता है कि मैं अब मार्च और अप्रैल में एक फिल्म की शूटिंग शुरू करूंगा। उन्होंने कहा, मैं इस फिल्म में बुजुर्ग हीरो की भूमिका में नजर आऊंगा। शाहरुख खान ने लगभग एक साल से कोई इंटरव्यू नहीं दिया है और केवल सोशल मीडिया और इवेंट के जरिए ही लोगों से बातचीत की है। चैट के दौरान जब उनसे पूछा गया कि उन्हें डंकी की ओर क्या अट्रैक्ट करता है, तो एक्टर ने कहा, ईमानदारी से कहूं तो जो चीज आपको राजकुमार हिरानी की फिल्म की और सबसे ज्यादा आकर्षित करती है वो खुद राजकुमार हिरानी है। उन्होंने कहा कि ये एक बहुत ही दिल को छूने वाली फिल्म है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।